हेलो एवरीवन, आज हमने बनाए हैं एक बहुत ही स्पेशल से Muffins, जिसे मैंने दो तरह से बनाना बताया है, ओटीजी में और कढ़ाई में, दोनों तरह से। तो आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर बेक करें अभी क्रिसमस में। ये बहुत ही बढ़िया बनते हैं और ये डबल चॉकलेट Muffins है, तो ये नो डाउट खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ये जो चॉकलेट लवर्स हैं उनके तो ये फेवरेट ही हो जाएँगे। तो आप भी इसे बेक करें और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये कैसे लगे। यहाँ पर मैंने लिया है ये 100 ग्राम का मोरडे का डार्क चॉकलेट का पीस। इसमें से मैं ये थोड़ा सा पीस निकाल दूँगी। हमें करीब ये 70 से 75 ग्राम जितनी चॉकलेट लेनी है। मैंने इसका इतना टुकड़ा निकाल दिया है। ये एक स्लैब में इस तरह के चार पीसेज होते हैं। ये 400 ग्राम की स्लैब आती है, उसमें से मैंने ये करीब 75 ग्राम जितनी ली है। अब हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर देंगे। इस तरह से मैंने ये चॉकलेट के पीसेस कर दिए। अब हम इन्हें एक बाउल में ले लेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है ये हाफ कप जितना कंडेंस मिल्क। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थ्री टेबल स्पून जितना बटर। ये अमूल बटर है, ये नॉर्मल टेम्परेचर का ही है। मैंने यहाँ पर बटर लिया है, अगर आप ऑयल लेना चाहते हैं तो ऑयल भी ले सकते हैं। मैंने ये अमूल बटर लिया है। अब हम इन दोनों को मिक्स कर लेंगे। आपके पास अगर बीटर है तो आप इसे बीटर से भी कर सकते हैं या फिर इस तरह के विस्कर से भी कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है और उसमें टाइम नहीं लगता है इतना। चार से पाँच मिनट तक आपको इसे विप करना है। ये इस तरह से एकदम सॉफ्ट और फ्लफी हो गया है, आप देख सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पर इसके ऊपर एक छलनी रखी है। इसमें मैं डाल रही हूँ थ्री फोर्थ कप जितना मैदा। ग्राम्स में लेंगे तो ये सौ ग्राम जितना है। मैं ये मैदे से बना रही हूँ, आप चाहे तो आप इसे आटे से भी बना सकते हैं। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून जितना baking powder, one fourth teaspoon जितना बेकिंग सोडा। मैं इसमें नमक नहीं डाल रही हूँ क्योंकि यहाँ मैंने अमूल बटर लिया है तो उसमें ऑलरेडी सॉल्ट होता है। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ two tablespoon cocoa powder. Cocoa powder आप हमेशा अच्छे ब्रांड का ही लें। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ half tea spoon vanilla powder. आप इसमें वनीला एसेंस डाल सकते हैं एक चम्मच। अब हम इस सबको इसमें छान लेंगे, जिससे इसमें मैदे में एरिएशन होता है तो उससे ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं हमारे Muffins. फिर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप जितना दूध। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। अभी मैं इसमें थोड़ा सा दूध और डाल रही हूँ।
इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसकी इस तरह की कंसिस्टेंसी रखी है। ये इस तरह से गिर रहा है। केक में हम इससे पतला बैटर रखते हैं, उससे हमें थोड़ा सा थिक रखना है। मैंने इसमें ये थ्री फोर्थ कप जितना मिल्क लिया है और इसे हम कट एंड फोल्ड मेथड से दो से तीन बार करेंगे। इसका बैटर बन के रेडी है। बहुत ही सिंपल है पर बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये डबल चॉकलेट वाले Muffins. मैंने इसमें ये डाल दी है इसमें कुकिंग चॉकलेट। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। अगर आप इसे बीटर से भी करते हैं तो बहुत ज़्यादा देर तक बीट नहीं करें और बीटर में आप इसकी सबसे लो वाली स्पीड पे ही इसे बनाएं बैटर को। ये बैटर बन के रेडी है। यहाँ पर मैंने ये मफिन ट्रे ली है, इसमें मैं रख रही हूँ ये बटर पेपर लाइनर। इससे हमें ये निकालने में बहुत इजी हो जाता है। मैं इसमें ये बैटर एक टेबल स्पून से भर रही हूँ। इसे हमें थ्री फोर्थ जितना ही भरना है। ये वाले मैं कढ़ाई में बनाने वाली हूँ। इसमें मैंने ये सिलिकॉन के कप लिए हैं। इसमें भी मैं ये बटर पेपर कप लाइनर लगा रही हूँ, जिसे ये अनमोल्ड करने में बहुत ईजी रहता है। इसमें भी हमें ये थ्री फोर्थ जितना ही डालना है। मैं ये दो तरह से बनाने वाली हूँ। ये वाले मैं ओटीजी में बेक करूँगी और ये वाले मैं कढ़ाई में बेक करूँगी। तो इनके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ी थोड़ी choco chips. ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, पर मुझे ये बहुत पसंद है इसलिए मैं ये डाल रही हूँ। इसे मैं 180 डिग्री पे 10 मिनट के लिए बेक कर रही हूँ दोनों रॉड चला के। यहाँ पर मैंने एक हैवी बॉटम कढ़ाई ली है, इसमें मैं रख रही हूँ रिंग। आप रिंग नहीं है तो कोई प्लेट भी रख सकते हैं। फिर उसमें मैं रख रही हूँ ये प्लेट Muffins वाली। अब मैं इस पर ढक्कन लगा के और इसे एकदम स्लो फ्लेम पे 15 मिनट तक बेक करूँगी। ये हमारे ओटीजी वाले Muffins बेक होके आ गए हैं। इसे भी 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेंगे। ये बिल्कुल पक्के रेडी है। अब हम इन्हें निकाल के ठंडा कर लेते हैं। ये हमारे Christmas special choco chip muffins बन के तैयार है। आप देख सकते हैं ये कितने बढ़िया लग रहे हैं और खाने में तो नो डाउट ये बहुत टेस्टी है ही, क्योंकि इसमें है बहुत सारी चॉकलेट और चॉकलेट से तो बच्चे और बड़े सबको विशेष प्रेम होता ही है। तो जो चॉकलेट लवर है उनको तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। आप भी इसे ज़रूर बनाएं, बहुत ही इजी है और मैंने इसके दो तरीके से बनाना भी बताया है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.